आगामी कारिक्रम प्रायुजित किया है जॉइस मायर मिनेस्ट्रिस के मित्रों और सहयोगियों ने पहली चीसों में से हैं जिसके बार में मुझे परमेश्वर का अपने साथ ने पटना याद है जब मैंने 35 वर्ष पहले उनके वचन का देहन शुरू किया था मेरे विचार से वे सभी के लिए महत्वपूर्ण है पर ये विशेश रूप से उनके लिए महत्वपूर्ण है जिने परमिश्वर सेवकाई में इस्तमाल करने वाले हैं क्योंकि हम सच मुझ किसी भी काम में बहुत सपल नहीं हो सकते, यदि हम उन्हें करते हैं बहुत से गुप्त अलग इरादे से, हम लोगों से बाते चिपा सकते हैं, हम उन्हें अपने आप से भी चिपा सकते हैं, पर हम उन्हें परमिश्वर से नहीं चिपा सकते हैं, क्या परमिश्वर को हमेश्वर मुझसे किसी चीज़ के बारे में नेपटना पड़ा मैं हमेशा कहती हूँ कि उपर उठने के लिए आपके शरी को थोड़ा नीची जाना पड़ता है उसका कारण शयाद ये था कि मेरे सच मुझ बहुत से गलत इरादे थे या कुछ और पर परमिश्वर आरम में ही मेरे साथ इरादों के बारे में निप्टे मुझे ये वचन याद है और मैं आपको ये बताने वाली हूँ कम से कम 34 वर्ष पहले परमिश्वर ने मुझे ये वचन दिखाने आरम किये ये रहे वो वचन वचन 11 कि उस नेव को छोड़ जो पड़ी है और वो इश्यू है कोई दूसरा नेव नहीं डाल सकता पॉलुस ने पॉलुस प्रेरितने वचन 10 में कहा ता परमिश्वर के उस अनूगरह के अनूस सार जो मुझे दिया गया और मैं तुमारे जीवन में नेव डालता गया और वो नेव थी इश्यू मसी में विश्वास की नेव हमारा अनूगरह द्वारा उद्धर होता है हमें अनूगरह से हम अपने कारियों से उसे कमा नहीं सकते और इस ज्यान की नीव से की हम मसी में कौन है को हमारे जीवन में पहले स्थान पर होना चाहिए उसके बाद वे कहते हैं पर यदी को इस नेव पर सोना या चांदी या बहु मूल पत्थर का गाठ या फूस्त का गद्दा रखे, सुने मुझे क्या कहना पसंद, अब हमारे जीवन में इश्यू मसी की नीव है, कितनों का नया जन्म हुआ है, अच्छा, फिर आपको जीवन में इश्यू मसी की नीव है, आप आज यहां इसलिए आए हैं कि आप ए कैसे करते हैं, क्योंकि वो सामान और इराद अति महत्वपुन होते हैं, जिन से हम उसका निर्मान करते हैं, वे कहते हैं कि हम बना सकते हैं सुने के साचांदी के साथ, लकड़ी की और काट और फूस के साथ, आप कैसा जीवन बना रहे हैं, आप सचा जीवन बना रहे हैं, कि आप उखोटे पहनते हैं लोगों को छलते हैं या सच मुझ वो कहने की कोशिश करते हैं जो आपको विश्वास हो कि परमिश्वर आपको करने को कह रहे हैं और आप केवल उनके लिए वो करते हैं किसी को प्रभावित करने के लिए नहीं मैं नहीं जानती यह आप और परमि शेक नहीं अनुभव करते नहीं उनसे आपको जीवन मिलता है परन्तो आप वो करते हैं आप ये भी नहीं जानते कि आप क्यूं उन्हें करते हैं आप इसलिए करते हैं क्योंकि आपकी पहचान का हर व्यक्ति वो करता है और आप नहीं चाहते कि आप अकेले जो वो नहीं करता आप लोगों को प्रसन्न करने के लिए कितने कारे करते हैं पर अपने दिल की गहराई में उनके बारे में अच्छा अनुभव नहीं करते हैं मैं स्वैम यही सवाल करते हूँ यह कि वल आपके लिए नहीं है आप कितने काम करते हैं जो आपको पसंद नहीं है मुझे सच मुझे विश्वास है कि आज मैं आपको जो बता रही हूँ आपके लिए जीवन बदलने वाला होगा यदि आप इसे समझ लेंगे मैं ये गैरंटी नहीं दूंगी कि इससे आप तुरंत बड़ी आनुभाव करने लगेंगे पर मुझे विश्वास है कि ये सच मुझे जीवन बदलने वाला होगा हमें परमिश्वर को जवाब दे होकर जीना सीखना है केवल परमिश्वर को क्योंकि जब हमारा यहां समय समाप्त होगा और वो हमारी आशा से कहीं पहले होगा ये महतवपूने नहीं कि आप सौवर्षों तक जीते हैं वो अनंत के सागर में एक बूंद के जैसा होगा और हमें परमिश्वर को प्रसंद करने के लिए जीना चाहिए यदि हमें किसी को प्रभावित करना है तो वे परमिश्वर होनी चाहिए हम जो भी करें हमें उसे परमिश्वर के लिए करना सीखना चाहिए किसी कितने ऐसे काम करते हैं जिन से आप पर बहुत बोज़ पढ़ता है और आप तनाओं में रहते हैं और आप उन्हें के वल अधिक पैसे कमाने या सफलता कि सीड़िया चड़ने के लिए या इसलिए कि आप सब जानना चाहते हैं मुझे याद है मैं जब गिर्जे में हर कामें शामिल होती थी क्योंकि मैं ताक ज्छाग्या थी और वो सब जाना चाहते थी जो हो रहा था परमिश्वा ने मुझे बताना आरम किया तुम्हें यह जाने की जरूरत नहीं है तुम अपने को ठका रही हो रोज रोज कमिटी के लिए जाना जरूरी नहीं है इसमें शामिल होकर उसमें शामिल होकर सब निरतक बाते सुनकर तुम्हें वो सब जाने की जरूरत नहीं है थे मैं चाहती थी कि उन्हें वरिष्ट पद्वी मिले मुझे अब याद नहीं कि वो कैसा चाहते थे पर मैंने चाहा था क्योंकि डेव ऐसे थे कि वो कभी कुछ नहीं चाहते थे और सही लोगों से मेल जुल बढ़ाने लगी मैं और सही दलों में शामिल होने लगी गिर्जे कि इस तरह सेवा करने में जितना भी समय लगा ते वो व्यार्थ होता था हमें उसके लिए कोई प्रतीफल नहीं मिलता था अच्छा हम दूसरों के लिए कितने काम करते हैं उन्हें अपना कर्जदार बनाने के लिए उसके बाद हमारा कैसा रुख होता है तो मेरा कर्जदार हो क्योंकि मैंने तुम्हें ये किया था अब तुम्हें मेरे लिए कुछ करना होगा या हमें अनुकल पक्ष की ओर देखना चाहिए जैसा मेरे विचार से हम करेंगी आप कितने काम केवल परमिश्वर के प्रेम के लिए करते हैं कितने केवल उनकी सेवा के लिए करते हैं आप कुछ चाहते हैं नहीं होते केवल उनकी सेवा करने के लिए और आग्याकारी के लिए करते हैं कितने काम दूसरों की मदद करने के लिए करते हैं और सच सच कह सकते हैं मुझे उनके बदले में क्या चाहिए मुझे उनकी मदद करने की प्रबल इच्छा है हम इसी स्थिति पर पहुँचना चाहते हैं ये वो बदलाव है जो हम चाहते हैं हम अपने उद्धिशों में बदलाव चाहते हैं सच कहते हूं मैं अकसर देखती हू मैं अपने इरादा बदल देती हूं किसी चीज में शामिल होने से पहले क्योंकि मैं अपना जीवन बिल्कुल बरबाद नहीं करूंगी ऐसे काम करके जो व्यर्थ हो और जीन में समय और कोशिश व्यर्थ होते हो मैं वो करना चाहती हूं जिससे मेरे जीवन में अच्छा हल उत्पन हो और कुछ नहीं अच्छा होता है कुछ काम इसके लिए करना क्योंकि वो करना सही होता है उसके लिए आपकी इच्छा होना या महसूस करना जरूरी नहीं है मुझे विश्वास की परमीश्वर को अच्छा लगता है जब हम इसलिए कुछ करते हैं कि वो सही होता है वो करना सही होता है किसी के साथ जाकर शांती बहाल करना अच्छा होता है यदि आपकी उनके साथ अन्बन हो, सही होता है वो इनसान हो ना जो पहल करता है, उस परिस्ति में शांती बहाल करने के लिए ख्षमा करना सही होता है, हमारा वैसा अनुभव करना जरूरी नहीं होता, यदि मैं आपको बीस बार ख्षमा करू तो आप मेरे कर्जदार नहीं बनते में, इसलिए वो करती हूं कि कि परमिश्वर ने मुझे वो करने को कहा होता है, और क्योंकि वो सही होता है, और इसलिए कि वो मुझे से होश्यार है, और मैं उनके तरीके से काम करना चाहती, क्योंकि मैंने अपने तरीके से काम करके बहुत समय बर्बात किया है, आमी हम बहुत से काम करते हैं जो हमें किवल इसले करने चाहिए क्योंकि वे परमीश्वर के प्रति हमारा दाइत्व है जैसे अपने बुजर्ग माता पिता दादा दादी की देख भालका न मैं अपनी हर सभा में इसमय पर पहुंचते हूं क्यों कि वो मेरा दाइत्व है मैं परमीश्वर से मुझे आशिश देने और इस्तमाल करने के आशा नहीं कर सकती यदि मैं यह कहूंगी मेरी आज बिल्कुल इच्छा नहीं हो रही मुझे यह नहीं करना चलिए एक और वचन सुनते हैं एक कुरुंतियों की और चलते हैं वचन 13 तो हर एक काम स्पष्ट और सामने प्रकट हो जाएगा वैसा दिखेगा जैसा वो है क्योंकि वो मसी का दिन उसे बताएगा इसलिए कि आग के साथ प्रकट होगा और आग हर एक का काम परखेगी कि कैसा है जिसका काम उसकी मेहनत या प्रयास उस पर बना हुआ स्थेर रहेगा वो मजदूरी पाएगा और यदि किसी का काम उस पर एक श्या में जल जाएगा तो वहानी उठाएगा अपना फल आए हैं आपने शार्ट सोचा था कि मेरे जीवन में सच मुझ बहुत सा मस्यां है यह मेरी और कैसे मदद करेगा और नने मसीयों आप नहीं जानते या कि कितनी मदद करेगा यदि आप अपने उदेश्यों को सही बना सके यदि इस सबसे मुक्ति पासके मैं तुमें प्रभावित करना चाहती हूं मुझे उसकी परवा है जो तुम मेरे बार में सोच तो मैं इसलिए कर रही हूं यदि आप ऐसे स्थिति में पहुंचे जहा या करने के लिएप उसमें नहीं है मैं आइंद अपने जीओन में बेजान अभी शेकित किक मुरत कारीएं अत्मा के साथ अपना दिल पृत्र करने के लिए काम कर सकेंगे और उतनी शक्तिशाली उतनी सफल मनुश्य बन सकेंगे आप नहीं जानते बिलकुल नहीं अभी वो देखना बागी है जो परमीश्वर किसी मनुश्व के द्वारा कर सकते हैं जो अपने दिलों को पवित्र होने देते हैं और अपने हर कार्य के लिए परमीश्वर को पाए ढूंडते रहते हैं मेरे विचार से ये शायद सबसे महत्वपूर्ण है क्योंकि परमीश्वर वो देखते हैं जो दूसरे लोग नहीं देखते और वे सत्य पवित्रता और इमानदारी चाहते हैं और इसका मतलब परिपूर्णता नहीं है ये नहीं कि हम सब कुछ उ योग्यता से करते हैं हम ढोग नहीं करते हम सपश्टवादी होते हैं दिल के पवित्र होते और जो करते हैं अपनी पूर्ण योग्यता से सही कारण के लिए करते हैं परमीश्वर को शरीर के काम उसे घ्रीना है हमें परमीश्वर के काम करने हैं और दोनों एक दूजे से ब बढ़ा सकूं अपनी परिस्थित्यों को बदल सकूं पदान ती पाउं गिर्चे में आराधना की अगुवाई कर सकूं प्रचारक्की परम मित्र बंसकूं या और कुछ पास सकूं जो मैं चाहती हूं यह मेरा विचार है और मेरी शक्ति है जो वो कहने की कोशिश कर रही है जो केवल परमिश्वर कर सकते हैं कितने मेरे साथ सहमत है और उस पर कोई अभिशीक नहीं होता इसलिए हमारे हाध लगती है सपलता निराश और हताशा इसके अलावा कुछ नहीं जाती हूं कि मैं वर्षों तक यही करती रही थी और वर्षों तक हताश होती रही थी मैं ऐसे करूँगे मेरी सेवकाई बढ़ जाएगी और यदि मैं ये करूँगी मुझे व्याख्यान के लिए अधिक कर बोलाया जाएगा यदि मैं वोग करूँगी शायद अधिक द्वार खुल जाएंगे, यदि मैं ऐसा करूँगे मैं सही लोगों से मिल पाऊंगी, यदि मैं आपके साथ अच्छी बनूँगी तो आप मुझे न्योता देंगी और मैं सही लोगों से मिल पाऊंगी और मेरा सही लोगों से संपर् लिखा मैं आप पर 35 वर्षक्रा ग्यान डाउनलोड कर रही हूं इसे स्विकार करें हुआ कि उद्देश उपर यह मां का उबढ़ता हुआ ग्यान है चलिए भी हमारा एक जीवन होता है जो हम यहां जीते हैं जिससे सब देख सकते हैं परमीश्वर को जिस जीवन की परवा है वो हमारे अंदर है वो हमारा अंतरिक जीवन है भजन 51 कहता है कि वे रिदय की सच्चाई से प्रसन्न होते हैं परमीश्वर को हमारी गुप्त इंसानियत बहुत सुंदर लगती है आपका एक गुप्त जीवन है जिसके बारे में किवल वे और आप जानते हैं और वही सबसे महत्वपूर्ण होता है बहुत ही महत्वपूर्ण जीवन आपकी जीवन का आमीन इसलिए आपको वास्तों में लोगों के आखनी की परवा नहीं करनी है क्योंकि केवल वही महत्वपूर्ण है जो परमिश्वर सोचते हैं अब हम उदेश्यों की और लोडते हैं कि हम कैसे अपना फल गवाते हैं और एक मिनिट के लिए आपको एक उधारन दोंगी शरीर की काम वो है जो हमें सूचते हैं और हम यह सोच कर वो करते हैं कि उनसे लोगों का ध्यान हमारी ओर जाएगा पर परमिश्वर के काम वो काम करनी होते हैं उस सरल और पवित्र तरीके से जैसे वे कहते हैं और आपको इसकी परवा नहीं होती कि आपको कुछ मिलता है या नहीं आप जानते होते हैं कि परमिश्वर आपकी सहाईता करेंगे पता है परमिश्वर मुझे वहवारिक बातों दुआरा सिखाते है इसलिए मुझे आपको वैसे ही सिखाना होगा मैं बहुत विशिष्ट नहीं हूँ पर मेरे विचार से आप समझ जाएंगे वर्षों पहले परमिश्वर मुझे उद्देश्यों के बार में सिखा रहे थे और मैं पालर में बैटक मैनिक्योर करवा रही थी मैं क्रिलिक नाखुन लगवाती हूँ और उन्हें लगाने में थोड़ा समय लगता है वे बहुत सुन्दर और चमकी ले थे और हम विग्यापन करना चाहते थे नहीं गवाई मैंने शुद्ध हदाई से वह पहना था मैं इश्व के लिए गवाई देना चाहती थी तो एक दिन में पालर में मैंने क्यों करवा रही थी और वहाँ एक अन्य महला थी जो मैंने क्यों करवाने के लिए प्रित्रक्षा कर रही थी वह बहुत छोटी दुकान थी और इसलिए वो जानती थी कि मैं बाइबल की शिक्षी का हूँ हम बाते करने लगे वो एक मसी थी वो एक कैंसर वार्ड में नर्स थी उसने कहा काश मैं लोगों के साथ परारतना कर सकती और उन्हें इशू के बारे में बता सकती पर ऐसा करने पर हम नौकरी गवा सकते हैं इसलिए मुझे महसूस हुआ कि पवितरात्मनी मेरे दिल में कहा कि मुझे उसे इशू दिन देना था और कहना था कि यदी वो उसे अपनी युनिफॉर्म पर पहनेगी और जब अपने मरीजों पर जुकेगी उनकी सेवाओं के लिए वे उस नाम को देखेंगे और इशु के नाम में ही उनकी मदद करने की शक्ती थी इसके अलावा मुझे अनुपव हुआ कि वो अभी शेकित विचार था इसलिए मैंने उसे वो बताने के बारे में सुचा ता पवित्रा आत्मा ने मुझे सपर्श करके एकांत में ये करने को कहा मैंने सुचा मैं ये एकांत में कैसे कर सकती हूँ यहाँ एक और लड़की है इसलिए उसने तुरंत बाद ही मेरा मैनीक्य और कर रही थी लड़की निका जो आएस में एक मिनिट के लिए बगल वाली दुकान में जा रही हूं वहाँ पर सौंदरे के प्रसाधन मिलते हैं और मुझे एक चीज लानी है यहां एक चीज समफ्थ हो गई है तो वो बाहर चली गए मैं तुरंत अपने दिल की गहराएं में यह जानगे कि परमिश्वा मुझे मौका दे रहे हैं थे एक आंत में उसे और स्वैम कोई ध्यान न पाने का उसके लिए यह करने का मुझे बताती हुए घृणा हो रही है और अफसोस हो रहा है कि मैं उसके बारे में सोचती रही बहुत देर सोचती रही अब सोचनी पर थोड़ा श्रेप आने का मौका ढूंड रहा था अंत में मैंने यह सोचा कि मेरे विचार से उसके लिए अच्छा उधारन होगा यदि वो मुझे उधार बनते देखें कि सो मैंने ऐसा किया कि उसके लोटने के प्रतिक्षा कि फिर अपना इश्व दिन उतारा परमेश्वन सब्यूद्नी मेरे कि दिल में बात कि और मुझे तुम्हे ये देने को कहा ओँ आप कितनी अच्छी है सब ने कहा कि मैं अच्छी हूँ और मैं बहुत बढ़ी अनुपव कर रही थी मेरा मैंनिक्यार हो गया और मैं वहां से निकली तो पवित्रा आत्माने मुझे का आशा ह तुम्हें खुशी हुई होगी क्योंकि तुम्हें और कुछ नहीं मिलेगा हम बहुत सी चीजों से वंचित रहे जाते हैं जो परमिश्वर हमें देना चाहते हैं क्योंकि हम थुड़ा श्रे लेने के कोशिश करते हैं लोगों का ध्यान खीचना चाहते हैं परमिश्वर हमें न जाने कैसे आश्य देते यदि हम उन पर इतना विश्वास करते कि अपने ओट सी लेते और ये देखने की प्रतिक्षा करते कि परमिश्वर क्या करते हैं मत्ती छे की ओर चलते हैं मुझे वो पढ़ना बहुत प्यारा है मत्ती छे सावधान रहो तुम मनुश्यों को दिखावे के लिए अपने धर्म के काम न करो ये रहा उद्देश ये मनुश्य के दिखावे के लिए इसका ये मतलब नहीं कि कोई भी कभी आपको भले काम करते देख नहीं सकता अपने हर काम लोगों से चिपाना संभव नहीं होता पर उद्देश एहम होता है उन्हें इसलिए ना करो कि लोग आपको देखे कभी ध्यान दिया है कि इशु बहुत से काम करने के बाद चुपचाप कहीं से निकल जाते थे और साथ ही वे अकसर कहते थे इसके बारे में किसी से मत कहना इसका क्या कारण था वे लोगों का ध्यान नहीं चाहते थे वे उसके लिए ये नहीं कर रहे थे वे उन्हें पवित्र ही रखना चाहते थे जिन से परमिश्वर की महिमा होनी थी हमेशा याद रखें कि जब लोग आपकी अत्यधिक प्रशन सा न करे परमिश्वर आप पर निहाल हो रहे होते हैं वे उसके बारे में हुसाइत होते हैं ज जहें कोई अन्य वो नहीं देखता जो आप करते हैं नहीं तो अपने स्वर्ग्य पिता से कुछ भी फल न पाओगे तुम्हारे लिए आरक्षित और तुम्हारी प्रतिक्षा में न रखाओगा इसलिए जब तु दान करें तो अपने आगे तुरही न बजवा जैसा कप्टी सभा और गलतियों में करते हैं ताकि लोग उनकी बढ़ाई करें मैं तुमसे सच कहता हूं कि वे अपना फल पाचुके परन तो जब तु दान करें तो जो तेरा दहिना हाथ करता है उसे तेरा बाया हाथ न जानने पाए जानते हो परमीश्वन ने मुझे ये बात ऐस समझाई थी मुझे लोगों के लिए बहुत से महान काम करने का मौका मिलता और मैं बहुत व्यास्त रहती हूं जैसे हम यहां एक बड़िया कॉन्फरेंस करेंगे हमारे यहां से जानी तक 16-17,000 लोगों का उद्धार हो गया होगा बहुत सी अद्बुत बाते हुई होगी ल मैं रात को अपने बिस्तर पर लेट हूँ तब मुझे यह नहीं सोचना है कि मैं कितनी अच्छी हूँ और मैंने कितने अच्छे काम किया हमें ऐसा करके अपने कोहानी नहीं पहुंचानी है हमें कहना है परमीश्वर मैं आपके बिना कुछ नहीं हूँ मैं रोज कम से कम 10 ब मैं आपने को नीचा दिखाने या अपने बारे में बुरा अनुभाव करने के लिए यह नहीं करती पर मैं स्वयम श्रे नहीं ले सकती क्योंकि तब सब समाप्त हो जाएगा मैं इस बात से वाकिप हूँ हूँ कि यह मैं नहीं परमीश्वर कर रहा है क्योंकि सच्चाई तो यह है कि मैं इतनी प्रभाव शाली नहीं हूँ बस बोलती हूँ और यदि मेरे जीवन पर अभिशिक नहीं होगा तो कुछ नहोगा ऐसी इमारतों में कई घंडों तक लोग ठसा ठस नहीं भरे होंगे वे बच्चों को छोड़ कर यातरा करके होटलों में नहीं ठहरेंगे एक महिला को अपने पर चिलात और ऐसे बात करता सुनने के लिए मानो वो सबसे अहम है मेरे जीवन में परमीश्वर की उपस्तिती जरूरी है वना उसे कोई लाब नहीं होगा और ऐसा नहीं हो सकता कि मुझे दिन में एक बार इसकी जरूरत पढ़ती है पर मैं चाहती हूं कि वे सही हूं और मैं गलत कारणों के लिए कुछ करना नहीं चाहती हूं मैं परमीश्वर के आग्या कारी करना चाहती हूं और मैं दिनों दिन सुधर रही हूं मैं आज कुछ लोगों की आँखे ख भावित नहीं होते हैं ہ मारी इरादे उनके लिए ऐहम है हमें बाइबल में वो कहानी पड़नी है जिसका नाम है विधवा की दमड़ी उसने दो दमड़िया दी थी जो एक बहुत चुटी रकम थी मैं नहीं जानती वो कितने पैसों के बराबर ते वो यह नहीं देख रहते कि लोगं कितने पैसे डाल रहे हैं उ Geo क्ब इव कर वे उनके रुखों को देख रहते सबसे कम दिया था कि परिश्व ने कहा कि उसने उन सभी से अधिक दिया था पता है क्यून कि उन्हों ने उसका दिल देखा वो अपना सब कुछ बलिदान करने को तयार थी और उस नीकल परमिश्वर के प्रेम के लिए ये किया और उन्हों कहा उसने सबसे अधिक दिया है पर्मिश्वर की और हमारी गिंती में फर्क होता है आप बाद्रन करने को प्रशाइट करेगी कि वेहर काम में आपके सची इरादों को प्रकट करें याद रखेगी परमिश्वर को हमारे काम की उतनी परवा में जितनी हमारे इरादों की होती है वे चाहते हैं कि हमारे मकसद पवित्रों हो इससे न किवल उन्हें बल्कि हमारे जीवनों को भी सच मुझ आशिश मिलती है बहुत ही बढ़िया आशिश और रोजमरा जीवन का आनन लेने में मदद करने दें जोईस मायर मिनिस्ट्रीज में आप हमारे लिए बहुत ही किंती हैं जितना की आप चानते हैं हम आपकी सराहना करते हैं और इस सरिकाई को दुनिया भर में संभव बनाने के लिए हम अपने दोस्तों और सहभागियों को धन्यवाद देते हैं हम साथ मिलकर भूखों को खाना खरीबों को कपड़े देते हैं और कई देशों में सूसमाचार बाटते हैं अपना प्रात्ना निविदन भीजने के लिए कृपया आज ही संपर कीजिए अमारे श्रोतों के बारे में और भी जानिये जोईस की सभाओं की सूची देखिए मारे साथ सहभागिय बनने के इसका खर्च उठाया है जोईस मायर मिनिस्ट्रीज के मित्रों और सहयोगियों ने